आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Elon musk क्या ना कर दें, ये जो जीनियस है ना उनचास साल का, अब इसने एक और कारनामा करके दिखा दिया है। हालांकि एक्सपर्ट्स इस पे डिवाइडेड हैं, लेकिन दोस्तों आपने बीसीआई सुना होगा, ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस। आपके दिमाग को क्या कंप्यूटर से अटैच किया जा सकता है? अगर मैं बहुत ही सिंपल तौर से बताऊं, साइबॉर्ग मतलब आधा इंसान आधा मशीन। आप कंप्यूटर को कंट्रोल कर सकते हैं, कंप्यूटर आपको कंट्रोल कर सकता है। आपकी एक्टिविटी जो है, आपके इमोशंस कैसे हैं, वो कंप्यूटर रिकॉर्ड करेगा। ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस इन सबसे डील करता है। अगर आपको कोई भी न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, आपको पैरालिसिस है, आपको स्पाइन की प्रॉब्लम है, वो ठीक हो सकती है। आप कुंफू सीख सकते हैं, आपको आए चाहे ना आए, कंप्यूटर के थ्रू, क्योंकि आप सीधा कंप्यूटर से कोऑर्डिनेट कर रहे हैं थ्रू योर ब्रेन। लैंग्वेजेस सीख सकते हैं, हालांकि ये बहुत ही एडवांस्ड है, बहुत ज्यादा, जैसा आपने मूवीज में देखा होगा। अभी तो इसको काफी टाइम लगेगा, लेकिन कुछ इसी तरीके का है brain computer interface. Elon Musk की कंपनी है Neuralink. 2016 में Neuralink को फाउंड किया गया था और तब से लेकर अभी तक ये इसी पे ही काम कर रही है। Elon musk की बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है। ये जीनियस है, बहुत बड़े जीनियस है। स्पेस एक्स, टेस्ला इनकी कंपनी है, उसने तो धमाल मचा के रखा ही हुआ है, ठीक है। और अब Neuralink से ये धमाल मचा रहा है। हालांकि कोविड नाइनटीन में इनका जो रवैया रहा है वो बहुत ही ज्यादा इररिस्पॉन्सिबल रहा है। इन्होंने कभी भी मास्क नहीं पहना, क्योंकि भैया इनके कंपनी का प्रोडक्शन बंद नहीं होना चाहिए। तो बिल्कुल एकदम कोविड को नकार रहे हैं, जो कि बहुत ही गलत है। बट ये बात तो कोई नकार नहीं सकता, Elon Musk is a genius. और अब इन्होंने नया कारनामा, मैंने आपको इसीलिए शुरू में ही बता दिया कि कंप्यूटर बॉडी कंप्यूटर इंटरफेस होता क्या है। अब इसी को ही आगे ले गए हैं Pig में, इन्होंने पूरा का पूरा कंप्यूटर ही इंप्लांट कर दिया है। Pig के दिमाग में, सुअर के दिमाग में एक पूरा कंप्यूटर इंप्लांट कर दिया। कंप्यूटर मतलब चिप, आपका कंप्यूटर खाली एक चिप से चलता है, मदरबोर्ड। तो दोस्तों क्या स्टोरी है, एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं, इसकी एप्लीकेशंस क्या है, हम सारी चीजें आपको बताएंगे इस लेक्चर में। थोड़ा सा टेक्निकल टॉपिक है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आसानी से आपको समझा दूं। आप मुझसे बोल रहे थे इंस्टा पे आ जाओ, तो अब मैं इंस्टा पे आ गया हूं, तो सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हूं मैं, फेसबुक, ट्विटर और इंस्टा। वहां पे आप मुझे फॉलो करिए और अपने सवाल भी मुझसे पूछ सकते हैं। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं दोस्तों। ये लेक्चर जो है मैं तीस अगस्त को कर रहा हूं, तो ये कल तक वैलिड है, इकतीस अगस्त तक आप इसको अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ मेरा ये टेलीग्राम चैनल अभी दस हजार एक सौ करीब सब्सक्राइबर है, तो आप ये वाला चैनल ज्वाइन करिए।
तो elon musk ने बेसिकली कैलिफोर्निया में, जहां पे neuralink का हेडक्वार्टर है फ्रीमोंट में, वहां पे सैटरडे को एक इवेंट किया, कल एक इवेंट किया और ये दिखा दिया elon musk ने कि देख लो ये जो Pig है ना, इसमें हमने एक छोटा सा कंप्यूटर इंप्लांट कर दिया है। गेट्रूडे, इस Pig का नाम है G E R T R U D E, इस Pig का नाम गेट्रूडे है। और एक डेढ़ मिनट का वीडियो, वो वीडियो चलिए मैं नहीं ला पाया, I am sorry, लेकिन आप देख लीजिएगा। तो ये उन्होंने बताया कि हमारे पास एक बहुत ही हेल्दी एंड हैप्पी Pig है, जिसमें हमने एक छोटा सा, जिसके दिमाग में एक छोटा सा स्मॉल कंप्यूटर जो है वो इंप्लांट कर दिया है। और दो महीने से है ये, ठीक है, दो महीने से, ऐसा नहीं कि अभी क्या, दो महीने से लगातार। तो इस, इस तरीके के इंप्लांटेशन का दोस्तों मतलब क्या है, पहले हम neuralink के बारे में जान लेते हैं। देखिए elon musk के बारे में आप बायोग्राफी देख लीजिएगा। elon musk की बायोग्राफी में मैंने उनके बारे में सब समझाया है कि कैसे उन्होंने स्पेसएक्स बनाई। अरे भैया स्पेसएक्स रीयूजेबल थ्रस्टर्स यूज करती है ना, ठीक है, इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता। उसके बाद टेस्ला इलेक्ट्रिक कार्स बनाती है। और आपको बता दूं elon musk ने ना, आपको लगता होगा कि इन्होंने स्पेसएक्स बनाई है, प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, स्पेसएक्स बनाई है तो ये कोई एस्ट्रोनॉट होंगे या कोई साइंटिस्ट, बिल्कुल नहीं, इन्होंने ये सब पढ़ के बनाया है। आप इनकी बायोग्राफी देखिएगा, इनका कोई स्पेशलाइजेशन नहीं है एस्ट्रोनॉमी में, इन्होंने किताबें पढ़ पढ़ के स्पेसएक्स बना ली। तो आप देख सकते हैं, अगर आप ज्ञान के, ज्ञान आपको पसंद है, पढ़ना पसंद है, तो आप कुछ भी कर सकते हैं इस दुनिया में। तो भैया इस समय पचास साल के हैं, नहीं पचास नहीं उनचास साल के हैं, फोर्टी नाइन ईयर्स के हैं, बिलियनियर हैं और इनकी स्पेसएक्स, टेस्ला दुनिया की सबसे बड़ी कंपनीज में शामिल है। इनके विजन बहुत ही भयानक है, ठीक है, बहुत ही तगड़े हैं। और सबसे अच्छी बात है, ये technology को घर घर तक पहुंचाना चाहते हैं। ये जो ब्रेन इंप्लांट्स है ना, बड़े महंगे होते हैं, ये कोई नई चीज नहीं है, ये पहले से हो रही है, बहुत टाइम से इसको किया जा रहा है, पिछले दस सालों से इंप्लांट्स हो रहे हैं, लेकिन ये बहुत महंगी है। अगर आपको कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है और आपको लगता है जैसे आ, अरे यार वो स्टीफन हॉकिंग, स्टीफन हॉकिंग का भी तो ऐसे ही था ना, उनकी जो पूरी व्हील चेयर थी वो इसी पे डिजाइंड थी। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप लेकिन इस तरीके के इंप्लांट्स पे जाते हैं तो आपको बहुत ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे। अब यहां पे elon musk का कहना है कि हम इसको कुछ डॉलर्स में ले आएंगे, इसके पैसे को हम कम करेंगे ताकि हर कोई इसका यूज कर सके। तो technology को घर घर में पहुंचाना चाहते हैं elon musk, ये बहुत अच्छी बात है। अब हम थोड़ी बात कर लेते हैं दोस्तों कि ये जो इन्होंने किया है, नहीं पहले हम neuralink की बात करेंगे। neuralink की बात करें तो दोस्तों ये elon musk की एक और कंपनी है जिसको दो हज़ार सोलह में फाउंड किया गया था, ठीक, फंडिंग आई, अच्छी खासी इसको फंडिंग आई, दो हज़ार सत्रह से ऑपरेशनल हुई। इसके काम बिल्कुल सीक्रेटिव है, किसी को पता नहीं चलता कि क्या हो रहा है। एफडीए ने इस तरीके के इंप्लांट को, अमेरिका की जो एफडीए है, जो एजेंसी है, उसने अप्रूवल भी दे दिया है।
तो ये भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम आराम से elon musk जो है इस तरीके के एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। अब दोस्तों अभी ये इंसानों पे नहीं हो रहा है, याद रखिएगा, अभी सिर्फ जानवरों पे इस तरीके के इंप्लांट किए जा रहे हैं। Neuralink, Neuralink की बात करें तो वो खाली भी जानवरों पे, इससे पहले मंकी, माइस और अब Pig, अभी इंसानों पे ट्रायल्स नहीं हुए हैं क्योंकि दोस्तों रिस्क है ना, इट इज इन्वेजिव प्रोसेस, आपके अंदर ड्रिल करके इलेक्ट्रोड्स को डाला जाएगा। तो अभी हम हालांकि इसके काउंटर आर्ग्यूमेंट्स की भी बात करेंगे कि एक्सपर्ट्स का क्या कहना है कि ये जो टेक्निक elon musk लेके आए हैं और जो बोल रहे हैं कि मेरा ब्रेन जो है वो आसानी से कंप्यूटर से कोऑर्डिनेट कर लेगा, इसके, इसका दूसरा पहलू क्या है, इसके डिसएडवांटेजेस क्या है, वो भी अब हम हम बात करेंगे। तो ऐसा है, तो कंपनी का हेडक्वार्टर है सैन फ्रांसिस्को में और पब्लिकली इसको 2017 में रिपोर्ट किया गया था। चार साल से ये ऑपरेशनल, अभी खाली नब्बे लोग काम नहीं, सौ लोग काम करते हैं, सौ लोग काम करते हैं, लेकिन elon musk कह रहे हैं कि हम इसको दस हजार तक ले जाएंगे, सौ से सीधा दस हजार तक ले जाएंगे। और आपको बता दूं कि 2019 तक इसने 158 मिलियन डॉलर की फंडिंग ऑलरेडी रिसीव कर ली है। नब्बे, अभी खाली नब्बे लोग, स्टाफ जो है अभी बहुत कम है। और अब एक्सपेरिमेंट्स भी ये कर रहे हैं, लगातार एक्सपेरिमेंट्स जारी है। तो ये तो बात हो गई इनकी Neuralink की। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि ये technology काम कैसे करती है। देखो यहां पे क्या है ना कि ये 2019 से Neuralink जो है वो लगातार ये बता रही है कि हम दिमाग में इलेक्ट्रोड्स डालेंगे और इलेक्ट्रोड्स ब्रेन में डाला जाएगा और एक और डिवाइस होगा। मैं आपको बता देता हूं कि हम कंप्यूटर से कैसे कोऑर्डिनेट करेंगे। देखो अभी तक जो इंप्लांट होते थे वो यूनिडायरेक्शनल होते थे, ठीक है, लेकिन यहां पे कहना है इनका elon musk का कि अब हम बाय डायरेक्शनल करेंगे। बाय डायरेक्शनल मतलब कंप्यूटर भी आपसे कोऑर्डिनेट कर सकेगा, आप भी, दोनों तरफ से होगा ये, ठीक है। तो ब्रेन एक्टिविटी जो है that will be bi directional. दूसरी चीज ये है कि आपके इमोशंस को, आपकी सारी एक्टिविटीज को, ब्रेन में जो चीजें चल रही हैं उसको हम ऑनलाइन रिकॉर्ड कर सकेंगे, क्योंकि कंप्यूटर जो है वो आपका ब्रेन से कनेक्ट है। अब दोस्तों ये हो, होगा कैसे, हम इसमें देखिए Neuralink जो है वो इलेक्ट्रोड डाल, इलेक्ट्रोड डाल रही है, ठीक है। इलेक्ट्रोड आपको पता ही है कि न्यूरॉन्स जो है वो एक्चुअली इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क है। आपका ब्रेन भी ना बेसिकली आपके ब्रेन से भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकलती हैं, ठीक है, ये साइंटिफिकली प्रूवन है। तो आपका जो ब्रेन है वो भी इलेक्ट्रिकली काम करता है, इलेक्ट्रॉनिकली काम करता है। तो ये इलेक्ट्रोड्स, इलेक्ट्रोड्स को ड्रिल करके डाला जाता है जिसमें थ्रेड्स होते हैं, बाकायदा पूरी वायरिंग होती है, तकरीबन हजार से ज्यादा थ्रेड्स को आपके दिमाग में डाला जाएगा, ठीक है। ये पूरी वायरिंग होगी ताकि आपकी ब्रेन एक्टिविटी को पूरा मॉनिटर किया जा सके। मैंने बताया ना कि ये बाय डायरेक्शनल होगा, आप सीधा कंप्यूटर से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, तो आपकी मेमोरी को इंप्रूव करेगा। अगर आपको कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, आपको पैरालिसिस है, आपको स्पाइन की कोई प्रॉब्लम है, वो दूर हो जाएगी। कॉग्निटिव एनहांसमेंट होगा।
तो बहुत ज्यादा जबरदस्त technology है एक तरीके से, लेकिन ये इतना आसान नहीं है। बेसिकली क्या है कि इलेक्ट्रोड आपके दिमाग में ड्रिल करके डाला जाएगा। अब ये इन्वेजिव प्रोसेस है, मतलब आप अंदर कुछ जा रहा है ना दिमाग के, तो हमारी बॉडी क्या करती है, हमारी बॉडी अगर बाहर से कुछ भी आता है तो उसको रिकॉग्नाइज कर लेती है। ब्रेन भी ऐसे ही काम करता है। ब्रेन जो है, अगर कोई भी डिवाइस अंदर डाला जाएगा तो वो एज एन इंट्रूडर देखता है। भाई ब्रेन हर एक एक्टिविटी को कंट्रोल करता है, और यानी कि अगर ब्रेन इंट्रूडर कोई मान लीजिए इलेक्ट्रोड डाला जा रहा है, उसको एज एन इंट्रूडर देखा तो वो सिग्नल छोड़ता है, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक पल्सेस हैं, इलेक्ट्रॉनिक पल्सेस हैं, वो डिसरप्ट होंगी। यानी कि आपकी प्रॉपर, अगर सिंपल वर्ड में बात करें, आपकी ब्रेन एक्टिविटी प्रॉपर तरीके से रिकॉर्ड नहीं की जा सकेंगी। हो सकता है आपके ब्रेन में भी दिक्कत हो जाए। भैया दिमाग में कुछ डाला जा रहा है, समझ रहे हो? और ये सर्जरी जो है ना, ये इतनी आसान भी नहीं है, it is very very risky. ये सर्जरी करके इलेक्ट्रोड डालना पड़ेगा तो ये तो रिस्की है। तो डॉक्टर्स या सर्जन के ही देखरेख में चीजों को आगे बढ़ाया जाएगा। ऐसा नहीं है कि एक बार इंप्लांट कर दिया और आपको खुला छोड़ दिया, क्योंकि इट इज वेरी रिस्की. और अभी ये technology बहुत न्यू है, अभी इससे आराम से 10 से 20 साल और लगने वाले हैं, क्योंकि अभी तो इस पर रिसर्च ही हो रही है। एक्चुअली elon musk ने कल जो ये नया अपना डिजाइन रिवील किया, उसमें खाली उन्होंने ये बताया है, उन्होंने कोई डेटा नहीं दिया है, कोई रिसर्च पेपर नहीं है, कोई डेटा नहीं है। तो साइंटिस्ट बोल रहे हैं कि अगर आप डेटा दे देते तो ज्यादा बेटर होता, हम ऐसे कैसे विश्वास कर लें। तो elon musk जो है वो तो कह रहे हैं कि इंप्लांट बहुत जल्द हम करने लगेंगे, अभी तो हमने जानवरों पे किया है, अब बहुत जल्द हम इंसानों पे भी करेंगे। लेकिन यहां पे जो साइंटिस्ट है बोल रहे हैं कि इतना आसान नहीं है जितना elon musk कह रहे हैं। यहां पे ढेर सारे थ्रेड्स डाले जाएंगे और वायरिंग होगी बाकायदा। आउटर सरफेस पे यहां पे इलेक्ट्रोड्स को डाला जाएगा, जो, जो अगेन थ्रू थ्रेड्स आपके दिमाग से कनेक्ट होंगे। लेकिन elon musk ने कल ये बोला, फ्राइडे को इन्होंने ये बोला था कि जो नया डिवाइस है उसमें तो विजिबल ईयर डिवाइस भी जरूरी नहीं है, मतलब एक ईयर पे आपको पीछे डिवाइस भी लगाना पड़ता है, ठीक है। ये थ्रेड वाला जो प्रोसेस है ना, इसमें आपको एक डिवाइस जो अल्टीमेटली सेंसर पे काम करेगा और वो ब्लूटूथ से कनेक्ट होगा, तो इसमें कुछ भी जरूरत नहीं है, सिर्फ एक चिप की जरूरत है। बहुत ही आसान सर्जरी है। यहां पे एक सर्जिकल रोबोट जो है ये लोकल एनेस्थीसिया में एक छोटी सी चिप जो है आपके ब्रेन में लगा देगा और काम आपका चलने लगेगा, ये बोलना है। लेकिन अगेन अभी मैंने बताया ना कि लार्ज स्केल पे एक्सपेरिमेंट नहीं हुए हैं, अभी इंसानों पे कुछ भी नहीं किया गया है, हालांकि इंप्लांटेशन हो रहे हैं, 10 सालों से इंप्लांट बाकायदा किया जा रहा है। अब देखो elon musk आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को खतरा तो बताते ही हैं, ठीक है। खतरा क्या मतलब दोनों ही चीज बताते हैं। elon musk बोलते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से कंपीट करने के लिए हमको ह्यूमन इंटेलिजेंस को डेवलप करना पड़ेगा, फ्यूचर ह्यूमंस को साइबॉर्ग बनना पड़ेगा, यानी कि आधे मशीन आधे इंसान।
अगर हमको आर्टिफिशियल, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का खतरा बहुत ज्यादा है ना, सारी जॉब ले जाएगा हमारी, 50 से 60% जॉब खतरे में है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आने पे। अभी तो पूरी तरीके से ये, मतलब अभी भी बहुत नई technology आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, लेकिन डेवलपमेंट बहुत तेजी से हो रहा है। तो ये हमारे लिए एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है ना कि हम एग्जिस्ट करेंगे ही कि नहीं, बहुत दिक्कत हो जाएगी। टर्मिनेटर मूवी देखी कि नहीं, उसमें मशीन सारा कंट्रोल ले लेती है। तो इसीलिए हमको भी तैयार रहना है। लेकिन अगेन इनके पास कोई ऐसा साइंटिफिक डेटा नहीं था। इन्होंने बोला कि हाँ हमने पिक्स में डिवाइस डाल दिया है, but there was no scientific data. ये तो चलिए मैं आपको बता ही चुका हूं कि Neuralink ने कितनी ज्यादा फंडिंग जो है वो रेस की। अभी 100 लोग ही काम करते हैं, लेकिन मस्क कह रहे हैं कि इसको 10,000 तक हम ले जाएंगे। और यहां पे एक रिसर्च फेलो ने यह भी बोल दिया है कि बहुत अच्छा होता अगर Elon musk जो है वो डेटा दे देते। लेकिन दोस्तों इस तरीके की technology बहुत अच्छी होती है। मैंने बताया ना कि इसमें आपका हियरिंग लॉस जो है, देखिए न्यूरोलॉजिकल ऑर्डर, न्यूरोलॉजिकल डिजीज जो है वो बहुत सारे होते हैं, ठीक है, आपके दिमाग से, और दिमाग वाले जो बीमारियां होती है ना, जब दिमाग काम करना, एक हिस्सा काम करना बंद कर दे तो आपकी पूरी बॉडी इफेक्ट हो जाती है। हम इस तरीके के इंप्लांट से इन बीमारियों से लड़ सकते हैं। पार्किंसन डिजीज हो गया, हियरिंग लॉस हो गया, मेमोरी लॉस, यस मेमोरी भी रिस्टोर की जा सकती है कंप्यूटर से। यह ध्यान रखिएगा, ये पूरा कोऑर्डिनेशन कंप्यूटर है ना, बॉडी कंप्यूटर इंटरफेस है, तो आपका दिमाग कंप्यूटर से कनेक्टेड है, तो it will be very very beneficial. लेकिन अगेन इसको करना है तो बहुत ही एहतियात बरत के हमको करना पड़ेगा। स्पाइनल कॉर्ड इंजरीज हो गई, न्यूरोलॉजिकल कंडीशन जैसे स्ट्रोक्स हो गया, इन सबको हम कंट्रोल कर सकते हैं। इंसानों को आजकल न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स बहुत सारे हो रहे हैं। देखिए अभी हम देख रहे हैं कि रोबोटिक लिम्स तो है ही है, जैसे अभी स्टीफन हॉकिंग का एग्जांपल दे लीजिए, और अभी जैसे किसी का हाथ चला गया तो एक आर्टिफिशियल हाथ लगाया जाता है जो रोबोट एक तरीके से आपके दिमाग से ही वो हाथ कंट्रोल होता है, एक चिप लगाई जाती है, उससे आप वो हाथ कंट्रोल करते हैं। ये हो रहे हैं, ट्रायल्स हो रहे हैं और काफी सक्सेस भी मिली है। लेकिन Elon musk का आइडिया तो एक अलग ही लेवल पे जाता है, बट वो अलग लेवल के ले जाने वाले व्यक्ति भी हैं। अभी अगर मस्क की बात करें तो ये सोर्स ऑफ मिस इंफॉर्मेशन रहे हैं, ये भी आपको पता ही है। लगातार कोरोना वायरस के बारे में मिस इंफॉर्मेशन फैला रहे हैं, साथ ही साथ किसी भी प्रेजेंटेशन में मास्क पहनते नहीं। ऐसे बड़े लोगों की वजह से अमेरिका में कोविड और फैला है। लेकिन इनको अपना प्रोडक्शन करना जरूरी था। ये चाह रहे थे कि इनकी कंपनी रुके नहीं, दिन भर काम करते रहते हैं। Elon musk भैया 24 घंटे काम करो, काम नहीं रुकना चाहिए। अभी ये जो technology है, ये जो ब्रेन मशीन इंटरफेस, जिसको brain machine interface, brain computer interface भी बोला जाता है, मैंने शायद बॉडी कंप्यूटर इंटरफेस बोल दिया था, बीसीआई ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस भी बोला जाता है। तो अभी ये सिर्फ एनिमल्स में कंडक्ट की जा रही है। अभी सारी चीजों को देखना पड़ेगा, रिसर्च का ये इशू है, तो इसमें रिसर्च चल रही है कि इसमें क्या सेफ्टी हमको लेनी है, चैलेंजेस क्या है, वो सारी चीजें हमको वक्त के साथ ही पता चलेंगी। फिलहाल ये लेक्चर था, मुझे इंस्टा पे जरूर फॉलो करिए। इंटरेस्टिंग था कि नहीं? खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.